हेलो फ्रेंड्स गुड मॉनिंग आज एक नए वीडियो देखने के लिए आप रेडी हैं आपका स्वागत है आज इस वीडियो में बात करते हैं काफिया क्रूडा की काफिया क्रूडा के इसको समझते हैं किन-किन लचों को QOR करती है ठीक करती है उसको भी समझ देंगे और अंत में इसको देखेंगे कैसे यूजँ करेंगे क्या क्रूडा आगा बैहतरीन मिर्सी ने छोटी सी वीडियो में काम की पास समझ में आने वाली है तो वीडियो अंद तक देखिए कुछ नया information आपको मिली जाएगा तो दिखिए जो काफी है और चाय है दोनों एक दूसरे के सगे समंधी हैं यूँ समझ लिजे चाहे आप चाय पीते हैं या फिर काफी दोनों के केमिकल मोरालेस एक ही जैसे हैं चाय काफी का पैफीन हो या फिर चाय का थीन हो दोनों बाडी में जब जाते हैं तो फाइनली कनवर्ट से जाते हैं यूरी के सिल में मेटाबॉलिक प्रोसेस के तुरू कनवर्ट हो जाते हैं यूरी के सिल में और चाय और काफी पीने से यूरी के सिल धीरे धीरे बढ़ता है तो जिनको भी यूरी के सिल की समस्या है है वो लोग काफी और चाय जरूर पीना बंद कर दें अब खास और से हिदात उनकों है जिनकी उम्र 40 प्लस है तो लोग तो जरूर ही बंद कर दें अन्य था बड़ी में कुछ ऐसे सिम्टम्स आ जाएंगे ऐसी भी मेरी आ जिनका क्योर फिर नहीं है शिसे घुटना खराब हो जाएगा या फिर यह जो यूरीया बढ़ता ना यूरी केसी बढ़ता न थे खतानाक तरीके से केर्णि को एफेक्ट करता रहता है और बाद में क्रेटिनीन यूरीया भी बढ़ने के संभवना बंती है यूरीकेसित प्राइम provider है कि बाद में ऐसा कुछ होने वाला है तो चाय और कापि में कावन यह है कि दोनों अंत में शरीर में यूरीकेशिट बढ़ाने में हेल्प करते हैं यह नुक्सान करते हैं और और सिमिलर्टी के हैं कि यह जो चाय और काफी है इनकी जो केमिकल है जो ब्रेन है यह यह उसमाज़ी जो बॉड़ी है उसकी फंक्शनल एक्टिविटी को बढ बढ़ाते हैं बस हमेशा के लिए नहीं तो जो काफी और चाय के केमिकल ब्रेन की फंक्शनल एक्टिविटी को बढ़ा देते हैं यह कार करने की इंटेंसिटी उसको बढ़ा देते हैं और कार करने के इंटेंसिटी बढ़ी हुई है ऐसा परसन और जिसको प्लेजरेबल इम अच्छा उसके लिए हो गया जो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था जो सोचने रहा था कि ऐसा हो जाएगा कि जैसे यह समझ जोगे छोटा सबस्चा जा रहा कि इस स्कूल जा रहा है राष्टे मुझे 500 के एक नोट मिल जाए एकड़म खुस हो जाएगा तो जो कंपरेबल जो इमोशनल चेंज आते हैं वो डिपेंड करता है अलग-अलग सिच्वेशन पे जैसे एक बड़ा आदमी जा रहा है अगर उसको 500 रुपए मिलता है जैसे बड़ास आदमी है इसको 500 रुपए मिलता है तो उतना खुसी नहीं होगा एक छोटा सबच्चा है जो अ और सदेन एमोशनल चेंज हो गया तो उसको बाड़ी उस पेसेंड की बाड़ी उसको बैलेंस नहीं कर पा रही है इस वज़ा से शरीव में एबनार्मल चेंज धीरे-धीरे आने लगते हैं और वही एबनार्मल चेंज काफिया कुरूडा की तरफ इंडिकेट करते हैं कि उ अगर समझा जा तो सदेन प्लिजरेवल इमोशनल चेंज यानि बाड़ी में अत्यतिक खुशी मिल गई किसी भी तरीके से उस वज़ा से हाइपर एक्टिव बाड़ी जो ओवर सेंस्टिव है काम करने के लिए अल्ड़ी मतलब है तयार है तो उस वज़ा से दिमाग में था हो जाएगा तो उनसे मिलेंगे ते करेंगे को करेंगे एक का तारत्य में दूसरे से है नहीं और उस वज़ा से जो बाड़ी है और रेश्ट में नहीं आपाती है तो बाड़ी अगर रेश्ट में नहीं आएगी तो फिर नीद नहीं आएगी तो ऐसा कुछ सिम्टम से काफी अकुरूरा का पहला सिम्टम देखिए बाइड इफेक्ट आफ सदन इमोशनल चेंज इमोशनल चेंज मतलब चानक से कुछ खुशी मिल गई उसका जो दूस्परगाम आ रहा है और दूस्परगाम कुछ इस तरह से है कि कि mental exaltation का फिजिकल एक्साइटमेंट जो दिमाग में जो खुशी की जो उमंग है मेंटल लेबल पर है वो फिजिकल लेबल पर सिम्टम्स प्रडूस कर रहे है कि विस्तर पर इदर उदर करवड बदल रहा है कुछी पर बैठ पानी पी रहा कुछ न कुछ कर रहा है तो restlessness mental expression उसका फिजिकल आ रहा है और फिजिकल एक्सप्रेशन में क्या देखे आ रहा है इस तरह से कि full of ideas दिमाग में ठेसारी ideas चल रहे है और kit to act जल्दी से काम करना चाहता है जल्दबाज टाइप का और oversensitive हो कि संस्टिवटी तनी ज्यादा है कि जैसे कुछ काम कर रहा है emotional change body हो गया है जड़ा सभी sound बजे तो उसको खराब लग जाएगा disturb कर रहे है या फिर कोई आगया पूछ ले भाई क्या कर रहे हो तो भी उसको गुस्सा लगने लगती है तो इस तरह से over sensitive है और full of ideas active to act है over sensitive है तो दिमाग में unusual activity चल रही है तो दिमाग में unusual activity चल रही है तो दिखिए जो नीद आने के कई factor हो सकते हैं उसमें कुछ factor है इस तरह से है कि mind कैसा है उसके अंदर कुछ ideas चल रहे है अनुज visual activity है इस वज़े से नीद नहीं आ रही है लोग बोलते हैं कि दिमाग में कुछ ने कुछ चलता रहता है दिमाग रेश्ट में आता नहीं इसलिए body रेश्ट में आती इसलिए sleep नहीं आती नीद नहीं आती है और एक अंदर सिंटम्स है जो इसी लिंक नहीं है पिर फिलाल है काफिया पूड़ा कहीं है toothache intermittent दात में दर्द करता है थोड़ी दर ठीक हो जाता है फिर दर्द करता है intermittent toothache है और ठंदा पानी पीने से उसको थोड़ी ज़र के लिए आराम मिल जाता है जर्किंग relief by holding ice water in mouth ठंदा पानी पीने से थोड़ा सा आराम मिल जाता है जर्किंग पानी मुह में ही गरम हो जाता है फिर दर्द स्टार्ट हो जाता है तो जो काफिया क्रूड़ा का जो केमिकल है वो इसकी जो फेमली है काफिया क्रूड़ा की जो फेमली है यानि जिस परिवार से बि शोटे बड़े भाईवान है प्रिवार फिवर है थोड़ी जर के लिए दर्द आएगा फिर दर्द आएगा फिर दर्द आएगा फिर कम जाएगा इस तक से ते इन तीनों का एई अगर नीद नहीं आ रही है जैसा कि काफी लोग होंगे आपके नियर भाई में उनको नीद नहीं आती गहरी नीद नहीं आती दिमाई में कुछ चलता रहता है क्यों टो एक मतलब थोड़ा सा कुछ बाहर सोरुवा तुरुन जग गए उठके बैठ गए यही उबर नोरा कुछ भी फाइब नहीं पढ़ता आराम से सो जाएंगे अब कुछ लोगों को जड़ा सभी घड़ी की टिक से भी ओभर सेंस्टिविटी से भी उनकी नीद खुल सकती है खुल जाती है तो यह इंडिकेटर है कि ओभर सेंस्टिव है हो अगर ऐसा है तो उसको काफिय क कुरूडा से आराम आएगा अब किसी भी होमर्पैथिक में करिश्टोर से आप काफिय कुरूडा ले सकते हैं काफिय कुरूडा टोंडेड लीजे इसको सुबह और रात को चारबूंद लीजे जीप पर काफिय कुरूडा सुबह और रात को चारबूंद जीप पर लीजे 15 से 20 दिनों तक लीजे इस काफिय कुरूडा से जो अनुज्वल एक्टिवटी है जो ओवर सेंस्टिवटी है मैंड की वह नार्मलाइज हो जाएगी नार्मल लेबल पर आ जाएगी और यह जो दिमाग मे कुछ नुकुछ चली रहा है वह भी रिलीफ होगा नीद अच्छी आने लगेगी और नीद अच्छी आएगी तो डाजेशन सही होगा पेट में गैस कम बनेगी तो सरीर का पोसंड होगा इनर्जी होगी नीद 6 घंटे लगभग 6-7 घंटे तक आना ज़रूरी है ब्रेन को क्यों ब्हें जाख करा से में करने के लिए इस तरह से काम की बात पसंद आई इस वीडियो को लाइक कर दिजिए शेयर भी कर दें कई लोग ऐसे हैं जिनको नीद नहीं आती इस दर्थी पर अनंगिनत लोग हैं जिनको ठीक सरी नीद नहीं आती अगा आप सो पाता है तो इ झाल सबाय समय माजिया थे उर झाल journeys